दोस्तो एक फेबरेडी यानि आज बृत मन्ती निनमला सितरामन बाजिट पेस करेंगे कोरोना के चलते देश मंदी से जूज रहा है तो वही क्रिसी बिल के खिलाब देश बढ़ में आंदोलन हो रहा है इसके अलाबा कोरोना के चलते उद्दोग धंदे भी संकट में है साथ ही साथ देश में बिरोजगरी सतर भी काफी बढ़ गई है ऐसे में इस बजट से देश बढ़ की लोगों की उम्मीदे है लोगों को निर्मला सितरामन से बहुत उम्मीदे है कि वो कुछ ऐसे कई एलाण कर सकती है जो ऐसे हलतों में एहम सबित हो सकती है आइए जानते हैं कुछ सेक्टर के बाड़े में जहां बड़े एलाण हो सकते है एला, इंफरस्ट्रक्टर सेक्टर बजेट में एलांस से रेलवे, हाइवे और एरपोर्ट प्रोजेक्ट जल्द पूरे होने में मदद मिलेगी ऐसे पोजेट के लिए भड़ा सरकर इंफरस्ट्रक्चर सेक्टर में एक लाग करोर रूपे की फंट के सुनिश्चित कर सकता है सरकर ग्रामिन एलाखों में हिल्थ इंफरा पर जोर दे सकती है दूसरा, टैक्स में राहत मिल सकती है इसबस सरकर टैक्स स्चोट की सिमा को बढ़ा सकती है सरकर इसे भाइ लाख रूपे से बढ़ा कर 3.L. रूपे तक कर सकती है तिसरा, किसान अंदनों को देखते हुए सरकर किसानों के हीत में कुछ बड़े उपायों को घोसना कर सकती है बजेट में किसी से जूरी इंफरस्ट्रक्टर पर बीसेज जोर दिया जा सकता है तो था, रेलवे सुविदाओ पर फोकस बजेट में जाती सुविदाओ पर सरकर का फोकस हो सकता है बुलेट ट्रेंड को लेकर भी बड़े ऐलान हो सकते है फच्वा, हेल्थ से सेक्टर को लेकर भी बड़े ऐलान हो सकती है पोर्णा महामरी को देखते हुए सरकर हेल्थ सेक्टर की बजट में बड़ोत्री कर सकती है खटबा, अत्मे निर्बर भारत पर फोकस भारत इस्तजाल की बजट में मैनुफेक्चरिंग के उपर फासा जोड़ दे सकती है इसके अलावा भी रियल स्टेट सेक्टर पर भी इस बजट में बड़ा गोशना हो सकती है आपका क्या उम्मीद है इस बजट से कमेंट्स में बताइए साथ इसाथ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सस्काइब करके बेल आइकन दबा दे ताकि हर वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुचे सबसे पहले